दोस्तों, आज के इस वीडियो में आपको बताने वाला हूँ कि आप shopsy एप्लीकेशन से प्रोडक्ट को cart se रिमूव kaise kar सकते हो। जी हाँ दोस्तों, अगर आपने भी cart में जो है shopsy एप्लीकेशन में प्रोडक्ट ऐड कर लिए, सामान को ऐड कराए, तो cart से किस तरीके से आप जो है सामान को रिमूव कर सकते हो। तो इसके लिए सबसे पहले गाइस आपको shopsy एप्लीकेशन को ओपन करना है। shopsy एप्लीकेशन में अगर आपने किसी भी प्रोडक्ट को अगर आपने जो है cart में ऐड कर लिया और अगर आप जो है उस प्रोडक्ट को रिमूव करना चाहते हो, हटाना चाहते हो cart से, तो इसके लिए सबसे पहले आपको जो ऊपर की ओर इस cart ऑप्शन पर आपको क्लिक करना है। इस पर क्लिक करने के बाद यहाँ पर माय cart का जो है ऑप्शन यहाँ पर ओपन हो जाएगा और यहाँ पर आपने जिस भी प्रोडक्ट को ऐड करके रखा वो सभी प्रोडक्ट आपको देखने को मिल जाएगा। और दोस्तों जिस भी प्रोडक्ट को यहाँ पर आप cart se रिमूव करना चाहते हो, सिंपली आपको रिमूव ऑप्शन पर क्लिक करना है। इसके बाद फिर से आपको रिमूव पर क्लिक करना है। इसी तरह यहाँ पर आप जितने भी प्रोडक्ट को यहाँ से cart से हटाना चाहते हो, सिंपली आपको उस प्रोडक्ट के नीचे रिमूव ऑप्शन पर क्लिक करना है, फिर से रिमूव पर आपको क्लिक करना है और इस पर क्लिक करते ही वो जो है प्रोडक्ट रिमूव हो जाएगा। तो इस तरीके से आप जो है बारी-बारी अपने सभी प्रोडक्ट को यहाँ पर आप रिमूव करना कर सकते हो। जितने भी प्रोडक्ट को आप जो है cart से हटाना चाहते हो, यहाँ से उस प्रोडक्ट को आप रिमूव कर सकते हो। तो गाइज़ कैसा लगा ये वीडियो हमें कमेंट करके ज़रूर बताएं। तो अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो तो इस वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ज़रूर से प्रेस कर देना।